हलो दोस्तों मेरा नम्राज है अब देख सपोर्ट में आपका स्वागत है चलिए आज मैं आपको दिखाता हूं कि मैं अपने फोन से चार्जर केबल से कैसे अपने पीसे में इंटरनेट कर सकता हूं बहुत छोटा सा प्रसेस है वह आपको मैं दिखाऊंगा और दूसरा यह अपने फोन का डाटा आइक फॉटोज वीडियो कुछ भी मैं फाइल कैसे ट्रंसफर कर सकता हूंब से करना है ऐसके लिए उसके लिए आपको डाटा के वाल का यूज होता है उसको यूज करना है वह अच्छ products का होना जिये इसे फाय इसे फाइल् ट्रांसपर हो जाए उस doable इसको केबल लेना है उसके बाद अपने PC में कनेक्ट करना है और PC में कनेक्ट करने के फोन के स्क्रीन पे लेके चलता हूँ आपको झी कैभाANS पर इसको फोन की डरुटरो 강णे करने हैं तो इसके बाद में फिर पो फोन पीरिये क्या सेठीं पेर में मैं आपको दिखा देता हूं तो उसके लिए अपने phone में क्या सक्टनिक करने हैं मैं आपको बता देता हूँ तो आप कुछ ली जाना है setting पर like मैं आपने phone के setting के चलरा जाता हूँ, मेरे पास मैं वीबो का phone है तो कुछ phone में क्या होता है? कि बहुत सारे phone में अलग- pharmaceutical setting होता है. आपको कुछ नहीं करना है? आपको setting पे आना है. अपने phone के और setting पे आने के बाद आपको यहाँ पे type करना है. यहाँ पर लिखना है. पहले net को में दिखा देता हूं. तो उसके बाद file सकते हैं यह मेरा ज़ने लग आज है यहां फर ति the करने के बाद आपको यह सट्निक करने के बाद, ह्पोजय गांट सकते हैं मेरे पास और यह वाइपाय मेरे आपने ड़िक्त से ही अपने फानका जो चाजर जाजने के बिसेगे मैं उससे कि अच्के का सासैं, मैं इसको वका रहा हूं है तो एक सटिंग यह वगई इह अपने फोन से कैसे PC में डाटा एकसेस करना है फेर इन्टरनेंट दूस्री değiş करना है share अपकोbooks अरव निकाल देता यो अर निकालने के बाद में इसको वापस लगाता हूं ऑर इसपटेंगे दिखा देता हूं तो करना है यह अबीबर चीए है मेरा यह यहां पर कर रहा है जरुआ तो लिए आपको आपको पून है तो आपके सेटिंग करना है और अपने फोन की स्क्रीन पर आना है और इप्लू तूथ एंड डिवाइसे पे लिए और यहां पर इसके बाद आप इसके बाद आपर आपके कुछ स्कूर्ण करना है और इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है आपको यहाँ पर फाईल file transfer का option on कर देना है ठीक है, मैं जैसे ही इसको on किया हूँ तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरे PC के यह access हो रहा है, ठीक है तो यहाँ पे यह देख सकते हैं, यह पूरा access हो रहा है मैं चाहूं तो अपने phone का data अपने PC में share कर सकता हूँ इसको share कर सकता हूँ और चाहूं तो अपने phone से PC से अपने phone में कर सकता हूँ तो जैसे मैं इसको निगाल देता हूँ यह इसको copy करता हूँ copy करने के बाद तो मैं इसको paste कर देता हूँ यह देख सकते हैं, यह paste हो चुका है और मैं चाहूं तो मैं इसको इसको copy करता हूँ यहां से और अपने phone में मैं इसको डाल के दिखाता हूँ यहां पर बोलिया अपना phone का यह और इसके बाद इसमे टेबल टैप करना है यहां पर देख सकते हैं मैं इसको यहां पर paste कर देता हूँ झाल